Salt bridge. Salt bridge क्या होता है? ये एक यू शेप्ड ट्यूब होता है जो कि आप देख रहे होंगे कुछ इस तरह से हमारे पूरे एक्सपेरिमेंटल सेटअप पे इसको अरेंज करके रखा जाता है। ये बेसिकली क्या कर रहा है ना, ये दोनों कंटेनर्स के सॉल्यूशन को कनेक्ट कर रहा है, उनके बीच पे एक ब्रिज का काम कर रहा है। जिस तरह से इन दोनों रॉड्स को ज्वाइन करने का काम, को कनेक्ट करने का काम हमारा ये वायर कर रहा है ना, इसी तरह से इन दोनों सॉल्यूशंस को कनेक्ट करने का काम हमारा ये Salt Bridge कर रहा है। Salt Bridge क्या होता है? It is a U shape tube which connects the two beakers in the experiment. ठीक है, चलिए आइए इंट्रोडक्शन पे बात करते हैं कि सॉल्यूशन जो है दोनों कंटेनर्स का है, इनको कनेक्ट करने के लिए हम लोग Salt Bridge का यूज़ करते हैं। Salt Bridge में कुछ इलेक्ट्रोलाइट्स का यूज़ करा जाता है। इलेक्ट्रोलाइट्स में हम लोग यूज़ कर सकते हैं K C L, K N O three, N H four O H etcetera. ये सभी के सभी जो इलेक्ट्रोलाइट्स हैं इनको हम लोग इनर्ट electrolyte बोलेंगे, यानी कि ये chemical reaction में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, है ना। और तीसरा पॉइंट देखते हैं, the two openings are connected with some porous material such as cotton और ग्लास वूल। ये जो दो ओपनिंग आपको दिख रहा है ना यहाँ पे, ये एक ओपनिंग आपको दिख रहा है और ये एक ओपनिंग आपको दिख रहा है। यहाँ पे कॉटन या ग्लास वूल को प्लग इन करके रखा जाता है। चलिए आते हैं रिक्वायरमेंट्स ऑफ electrolyte. ये जो electrolyte हम लोग K C L, K N O three या N H four O H का यूज़ कर रहे हैं, इन इलेक्ट्रोलाइट्स का क्या-क्या रिक्वायरमेंट होना चाहिए ताकि हम इसको यूज़ कर पाए। तो पहला, mobility of anion and cation of the electrolyte should be same. जैसे हमने मान लो यहाँ पे के सी एल electrolyte का यूज़ इस Salt Bridge के अंदर करा है, तो देखो मोबिलिटी का क्या मतलब है ना, ये मान लो के प्लस आयन है, ये मान लो C L minus ion. K plus ion को यहाँ से यहाँ आने में मान लो एक पर्टिकुलर टाइम लग रहा है, मान लो एक सेकेंड लग रहा है या तीन सेकेंड लग रहा है ना। अब अगर सी एल माइनस आयन को यहाँ से यहाँ आने में दस सेकेंड लग जाए तो हम लोग बोलेंगे कि दोनों का मोबिलिटी अलग है। तो ऐसे इलेक्ट्रोलाइट्स जिनका मोबिलिटी में, जिनके आयंस के मोबिलिटी में डिफरेंस रहेगा, उसको हम लोग यहाँ Salt Bridge में यूज़ नहीं करेंगे। ऐसे ही इलेक्ट्रोलाइट्स हम लोग यूज़ करेंगे जिनके आयंस का इक्वल मोबिलिटी हो। ये हमारा आ, पहला पॉइंट हो जाता है। दूसरा, the ions of the electrolyte are not involve in electrochemical change. कोई भी यहाँ पर उसके वजह से चेंज हमें देखने को नहीं मिलेगा, ये सेल्फ अंडरस्टूड फैक्ट है। दूसरा देखते हैं इसके बाद फंक्शन ऑफ Salt Bridge. तो फाइनली ये हमारा जो Salt Bridge है ये कर क्या रहा है? तो सबसे पहला ये इलेक्ट्रिकल सर्किट को कंप्लीट कर रहा है। सर्किट को कैसे कंप्लीट कर रहा है मैं बोल चुका हूँ, दोनों रॉड्स को कनेक्ट करने के लिए वायर का काम हम लोग यूज़ में लाते हैं और दोनों कंटेनर्स के अंदर जो हमने इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन डाला हुआ है उन इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन को कनेक्ट करने के लिए हम लोग Salt Bridge का काम करते हैं, यूज़ में लाते हैं। इसलिए ये Salt Bridge यहाँ पर इलेक्ट्रिकल सर्किट को कंप्लीट करने में हम लोग यूज़ कर रहे हैं। दूसरा point, salt bridge maintains the electrical neutrality of the two half cell solution. ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे हमें ये प-, बताया जा रहा है कि इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी को मेंटेन करने में Salt Bridge का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है और इसी पे हम लोग डिटेल्ड डिस्कशन करेंगे। आइए शुरू करते हैं हम लोग। तो जैसा हमें फिगर में देखने को मिल रहा है और जैसा हमें ये पता है Salt Bridge के बारे में या इलेक्ट्रोलाइटिक सेल के बारे में, ये इलेक्ट्रोलाइटिक सेल है, ये पता ही होगा। इस इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में हमें ये पता है कि लेफ्ट साइड में हो रहा है ऑक्सीडेशन और राइट साइड में हो रहा है रिडक्शन। लेफ्ट साइड में जो रॉड है वहां से जिंक के आयंस टूट टूट के सॉल्यूशन में गिर रहे हैं, तो लेफ्ट साइड वाले कंटेनर में जेड एन टू प्लस का एक तरह से नंबर धीरे धीरे इंक्रीज कर रहा है। ऑन द अदर हैंड ये जो दूसरा कंटेनर है जिसमें सी यू एस ओ फोर का सॉल्यूशन डाला हुआ है, उसमें जो C U two plus ion solution में घूम रहा है वो क्या कर रहा है, वो यहाँ पे इस इलेक्ट्रोड, कॉपर के इलेक्ट्रोड पे अलग लेयर बना दे रहा है। यहाँ पे इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी आया कहाँ से, ये टॉपिक या ये टर्म हम लोग यहाँ पे कहाँ पाएंगे। तो आप सोचिए कि ये मेरा जिंक वाला रॉड था और इसको हमने डुबो के रखा था इसके सॉल्यूशन में, Z N S O four के सॉल्यूशन। यहाँ से जिंक टूट टूट के नीचे गिरा। अब सॉल्यूशन में पहले से जेड एन टू प्लस और S O four two minus था, तो ऑलरेडी जेड एन टू प्लस था, यहाँ जिंक के रॉड से टूट टूट के और जेड एन टू प्लस आ गया। आप सोचिए कि बहुत टाइम के बाद या थोड़े टाइम के बाद ये जो जिंक का रॉड था ना, इसके अगल बगल में बहुत ज़्यादा जेड एन टू प्लस के आयंस यानी कि पॉजिटिव वाले आयंस इकट्ठा हो जाएंगे। हमने क्या पढ़ा है, हमने पढ़ा है कि यहाँ पर जब इस रॉड में ऑक्सीडेशन होता है तो जिंक के आयंस टूट टूट के नीचे गिरते हैं और electrons इस रॉड से होते हुए कॉपर के रॉड में जाते हैं। अब आप सोचिए कि यहाँ से टूट टूट के जेड एन टू प्लस नीचे गिर रहा है, सॉल्यूशन में हमारा Z N two plus already था, तो एक ऐसा स्टेज आएगा जब यहाँ पर इस रॉड के इर्द गिर्द बहुत सारे जेड एन टू प्लस के आयंस इकट्ठा हो जाएंगे, यानी कि पॉजिटिव चार्ज इकट्ठा हो जाएगा। अब आप सोचिए कि क्या यहाँ पर एक्यूमुलेशन और बहुत ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा, तो ये जो electrons जा रहे थे जिंक के रॉड से कॉपर के रॉड की तरफ, क्या अब जा पाएंगे? बिल्कुल नहीं, because opposite charges attract each other. यहाँ पर इतना ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज जमा हो चुका है जिंक के अगल बगल में, यहाँ इस कंटेनर के अंदर, कि ये electrons को जाने ही नहीं देगा।
अब आप सोचिए अगर इलेक्ट्रॉन्स इस जिंक के रॉड से घूम के यहाँ पर कॉपर के रॉड में नहीं जाएंगे, देखो ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर ना आ, इधर से इधर फ्लो कर रहे हैं ना, इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो। अच्छा, इलेक्ट्रॉन्स अगर एक रॉड से दूसरे रॉड की तरफ जाएंगे ही नहीं तो करंट का फ्लो होगा नहीं। आप सोचिए ना कि इनिशियली तो करंट का फ्लो हो रहा था, जब तक नीचे ज़्यादा Z N two plus ion नहीं था तब तक ये इलेक्ट्रॉन्स जा रहे थे कॉपर की तरफ और आ, इधर ऑक्सीडेशन उधर रिडक्शन करा रहे थे, है ना, इलेक्ट्रॉन का फ्लो हो रहा था यानी कि electric current प्रोड्यूस हो रहा था, यहाँ तक बहुत बढ़िया है। लेकिन अब धीरे धीरे क्या हो रहा है, नीचे कंटेनर में, जिंक वाले कंटेनर में इधर नीचे जेड एन टू प्लस का आयन ढेर सारा जमा हो गया और वो इन इलेक्ट्रॉन्स को जिंक के रॉड से कॉपर के रॉड में जाने के लिए रोक रहा है। अब क्या होगा, अब इलेक्ट्रॉन का फ्लो बंद यानी कि electric current का प्रोडक्शन बंद, हमारा ये सेटअप तो फेल। इसी चीज को ना होने दिया जाए तो हम लोग Salt Bridge का यूज करेंगे। इसी चीज को रोकने के लिए, इसी स्टेट से निपटने के लिए जहां पर ये पूरा का पूरा जो सिस्टम था दोनों रॉड्स का और इनके कंटेनर का, ये पूरा का पूरा सिस्टम ठप पड़ जाता है, बंद पड़ जाता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का फ्लो होना ही रुक जाता है। तो इसका सॉल्यूशन है Salt Bridge. Salt Bridge में हमने देखा कुछ इलेक्ट्रोलाइट्स को डाला जाता है, यहाँ पर लिखा हुआ है जैसे K C L, K N O three या N H four O H, बहुत सारे इलेक्ट्रोलाइट्स। इन इलेक्ट्रोलाइट्स को देखिए, जैसे इस Salt Bridge में हमने यहाँ पर के सी एल का यूज करा है, यानी कि K plus और सी एल माइनस के फॉर्म पे होगा। अब आप सोचिए कि एक ऐसा टाइम आ रहा है जब यहाँ पर ढेर सारा Z N two plus accumulate हो गया, बहुत सारा जेड एन टू प्लस का एक्यूमुलेशन यहाँ पर हो गया। अब जेड एन टू प्लस का एक्यूमुलेशन हो गया, अब आप सोचिए कि अगर इधर से सी एल माइनस आयन निकले और सॉल्यूशन में आ जाए तो होगा क्या, इधर से सी एल माइनस आ रहा है, वो इस जेड एन टू प्लस के चार्ज को एक दूसरे से प्लस और माइनस जो है एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल आउट कर देंगे, यानी कि न्यूट्रलिटी की तरफ लेके जाना चाहेंगे। ये काम कौन करेगा, ये काम करेगा ये सी एल माइनस आयन इस वाले कंटेनर की तरफ आके। अच्छा, ऑन the other hand हम लोग बात करें कॉपर के साइड में, तो मैंने क्या बोला कि ये कॉपर का रॉड था, ये कॉपर का रॉड, और यहाँ पर हमारे पास C U S O four का सॉल्यूशन था। इस सॉल्यूशन में सी you two plus के और S O four two minus के आयन थे। अब आप सोचिए इनिशियली इधर जिंक के रॉड से इस कॉपर के रॉड के तरफ हमारा इलेक्ट्रॉन्स आ रहा था, वो इलेक्ट्रॉन्स इस कॉपर के रॉड से होते हुए इधर सॉल्यूशन जो एरिया में डिप था ना, इतना डिप था, इधर इलेक्ट्रॉन्स आ रहा है। अब यहाँ पर हमारे पास जो सॉल्यूशन था उसमें से जो सी you two plus था वो यहाँ के दो दो इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट कर रहा था और सॉलिड फॉर्म पे कन्वर्ट हो जा रहा था और यहाँ पे एक लेयर बना ले रहा था। तो यानी कि सॉल्यूशन में तो हमारा you two plus ion का नंबर डिक्रीज कर रहा है और S O four two minus का आयन इंक्रीज कर रहा है। अब आप सोचिए कि अगर ये S O four two minus का आयन बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर जाएगा तो क्या ये अब C U two plus ion को यहाँ पर जाके चिपकने देगा और लेयर बनाने देगा? बिल्कुल नहीं। इसको रोकने के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, इसको रोकने के लिए यहाँ पे आप देखिए के प्लस का जो आयन है, के प्लस का आयन वो ट्रैवल कर रहा है और इधर की तरफ जा रहा है। देखिए एरो नीचे की तरफ बना हुआ है, तो ये के प्लस जा रहा है, के प्लस जा रहा है और S O four two minus जो यहाँ पर जो अब धीरे धीरे एक्सेस होते जा रहा है वो के प्लस उस S O four two minus के इफेक्ट को न्यूट्रलाइज कर रहा है, कैंसल आउट कर रहा है। यानी कि हम लोग दोनों के दोनों कंटेनर्स में इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी को मेंटेन करने के लिए Salt Bridge का यूज कर रहे हैं। अगर हम लोग Salt Bridge का यूज न करें तो एक ऐसा स्टेट आएगा जब हमारा ये सेल ठप पड़ जाएगा। तो ये था हमारा Salt Bridge.